Hello Dosto, आज के इस video में आपको बताने वाला हूं Upstox me demat and trading account kaise open करते हैं। अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या फिर ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास demat and trading account होना चाहिए। तो अगर आप अपना Upstox me demat and trading account open करना चाहते हैं या फिर Upstox से रेफर करके पैसे कमाना चाहते हैं तो चलिए देखते हैं कैसे Upstox में आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं और अकाउंट ओपन करने के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा इस video में आपको जानने को मिलेगा, तो देखते रहिए। Upstox में अकाउंट ओपन करने के लिए आपको account opening link इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो इस पेज पे आप आ जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देना है और sign up with mobile number पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा, तो ओटीपी को आपको यहाँ पे इंटर कर देना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको create a new six digit pin का ऑप्शन दिख जाएगा। तो जो भी पिन आप रखना चाहते हैं यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का पिन इंटर कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद कंफर्म your pin का ऑप्शन दिख जाएगा, तो जो भी पिन आपने इंटर किया है फिर से यहाँ पे आपको इंटर करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इंटर योर ईमेल एड्रेस का ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी या जीमेल आईडी जो भी Upstox अकाउंट के साथ लिंक करना चाहते हैं उसको यहाँ पे आपको इंटर कर देना है और अपडेट पे क्लिक करना है। उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके ईमेल आईडी पे ओटीपी आ जाएगा, तो आपको अपना ईमेल ओपन कर लेना है। ओटीपी आपको मिल जाएगा तो ओटीपी को कॉपी कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ओटीपी इंटर कर देना है। अगर ओटीपी आपको नहीं मिलता है तो आप अपने ईमेल के स्पैम फोल्डर में चेक कर सकते हैं या फिर यहाँ पे रिसेंड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ओटीपी इंटर करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपको अकाउंट ओपन करने के लिए आपको अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड आपको अपने पास रखना है। और एक बात आप ज़रूर ध्यान में रखें कि आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो अगर आपके पास पैन कार्ड और आधार कार्ड है तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करके यहाँ पे कैलेंडर ओपन हो जाएगा। तो जो भी आपके पैन कार्ड पे आपका डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ पर्सनल डिटेल पूछा जा रहा है, तो यहाँ से आपको अपना पर्सनल डिटेल सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको व्हाट इज़ योर जेंडर का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको अपना जेंडर यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे what is your marital status का ऑप्शन दिख जाएगा, तो अगर आप मैरिड है तो यहाँ से मैरिड सेलेक्ट कर लेना है, अगर आप सिंगल है तो सिंगल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे what is your annual income का ऑप्शन दिख जाएगा, तो एक साल में जितना भी आप कमाते हैं यहाँ से आपको अपना इनकम सेलेक्ट करना है। अगर आप इनकम नहीं करते हैं तो यहाँ पे बिलो एक लाख सेलेक्ट करना है। उसके बाद what is your trading experience का ऑप्शन दिख जाएगा, तो अगर आपने शेयर मार्केट में कभी भी ट्रेड नहीं किया है तो less than one year select करना है, या फिर अगर आपने ट्रेड किया है तो आप अपना एक्सपीरियंस सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो your father's name as per your PAN card का ऑप्शन दिख जाएगा। तो इस बॉक्स में यहाँ पे आपको अपना फादर का नाम इंटर करना है जो कि आपके पैन कार्ड पे है।
उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो what is your occupation का ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे सेलेक्ट एन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ सेक्टर आपको देखने को मिल जाएगा। तो जिस सेक्टर में अभी आप काम करते हैं उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आर you politically expose का ऑप्शन दिख जाएगा। तो अगर आप पॉलिटिक्स से जुड़े हुए नहीं हैं तो यहाँ पे आपको नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद is your country of tax residency India, तो यहाँ पे आपको यस सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको टैक्स पेयर डिक्लेरेशन दिख जाएगा, तो इसको आपको ध्यान से पढ़ लेना है। उसके बाद I accept the above declaration इस बॉक्स में आपको चेक कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे कंग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा और यहाँ पे Upstox की तरफ से एक फ्री स्टॉक आपको मिल सकता है। तो यहाँ पे I want a stock for zero rupees इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद डिजिटल सिग्नेचर करने का यहाँ पे बॉक्स आ जाएगा। तो इस बॉक्स में यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर करना है। अगर आपका सिग्नेचर एक बार में नहीं होता है तो इरेज ऑल पे क्लिक करेंगे तो सिग्नेचर यहाँ से मिट जाएगा, तो फिर से यहाँ पे आप सिग्नेचर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर कर लेना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अब आपको अपना Upstox अकाउंट को डिजी लॉकर के साथ कनेक्ट करके आधार डिटेल यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे आपको कनेक्ट नाउ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ट्वेल्व डिजिट का आधार नंबर यहाँ पे इंटर कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना ओटीपी इंटर कर देना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद अलाउ पे क्लिक करना है। अगर आपका कोई एरर आता है डिजी लॉकर के साथ कनेक्ट करने में तो फिर से आप सेम प्रोसेस को करेंगे तो आपका यहाँ पे आधार डिटेल अपलोड हो जाएगा। उसके बाद अब आपको यहाँ पे अपना एक सेल्फी क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो कैमरा का परमिशन मांगा जाएगा, तो यहाँ पे अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपको सन ग्लासेज या कोई भी कैप नहीं पहनना है, तो यहाँ पे गॉट it पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक फ़ोटो क्लिक कर लेना है। कैप्चर पे यहाँ पे क्लिक करेंगे फ़ोटो क्लिक हो जाएगा। अगर ठीक से फ़ोटो क्लिक नहीं होता है तो टेक अनदर पे क्लिक करके फिर से आप अपना फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो क्लिक करने के बाद एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इंटर योर बैंक डिटेल्स का ऑप्शन दिख जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे अकाउंट होल्डर नेम में आपके बैंक अकाउंट के पासबुक पे जो आपका नाम है वो यहाँ पे इंटर करना है। आईएफएससी कोड या आपके बैंक अकाउंट पासबुक पे मिल जाएगा। उसके बाद अकाउंट नंबर आपको इंटर करना है, फिर से यहाँ पे री इंटर करना है अकाउंट नंबर। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको अकाउंट टाइप दिख जाएगा। तो अगर आपका अकाउंट सेविंग है तो सेविंग सेलेक्ट करना है, अगर करेंट है तो करेंट सेलेक्ट करना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे लिमिटेड टाइम में अकाउंट ओपनिंग ऑफर दिख जाएगा जो कि अभी फ्री है, तो आप फ्री में Upstox में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे sign up for free select कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
उसके बाद फिर से यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर आप फ्यूचर ऑप्शन करेंसी कमोडिटी में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो इसको एक्टिवेट करने के लिए इनकम प्रूफ अपलोड कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास इनकम प्रूफ नहीं है या फिर बाद में इसको इनेबल करना चाहते हैं तो no I do it later इसको सिलेक्ट रहने देना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे नॉमिनी डिटेल ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो अगर आप नॉमिनी डिटेल ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, या फिर इसको बाद में भी आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे I do it later पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ई साइन करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे e sign with Aadhaar O T P पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ सेकंड वेट करना है। उसके बाद यहाँ पे ई साइन नाउ का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद प्रोसीड टू ई साइन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन यहाँ पे दिख जाएगा। तो ई साइन करने से पहले अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसको आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद नीचे साइन नाउ का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद इस बॉक्स में यहाँ पे आपको चेक कर देना है और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर इंटर कर देना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आ जाएगा, तो ओटीपी को यहाँ पे आपको इंटर करके वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका ई साइन सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पे कुछ सेकंड वेट कर लेना है, इस विंडो को आपको क्लोज़ नहीं करना है, ऑटोमेटिक यह क्लोज़ हो जाएगा। उसके बाद आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे वेट करना है, एक दो दिन में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा या फिर सेम डे में भी अकाउंट ओपन हो सकता है। मैक्सिमम अकाउंट ओपन होने में तीन वर्किंग डे का टाइम लगेगा। और अकाउंट ओपन होने के बाद आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आपको मिल जाएगा। अगर आप वर्किंग डे में अकाउंट ओपन करेंगे तो आपका अकाउंट दो तीन घंटे के अंदर भी ओपन हो सकता है। अगर आप नॉन वर्किंग डे में करेंगे तो आपका दो तीन दिन टाइम लग सकता है। तो Upstox में इस तरह से आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अकाउंट ओपन करने के बाद फर्स्ट टाइम लॉगिन कैसे करते हैं Upstox ऐप में, अगर आप जानना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं Upstox से रेफ़र करके पैसे कैसे कमाते हैं तो इसके लिए भी वीडियो मिल जाएगा, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर से आप कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।